अगर अब nothing phone 1 या nothing phone 2 यूज़ करते हो तो nothing का जो photo widget है हो हम लोग को बहुत ही बढ़िया लगता है और definitely अलग सा एक look देटा है अब photo widget को increase भी कर सकते हो decrease भी कर सकते हो size में और जितना मनच है photos को add कर सकते हो automatic shuffle कर सकते हो grey scale preview भी कर सकते हो frame भी add कर सकते हो बहुत सरे features आपको मिलेगा nothing OS में जो कि nothing phone 1 या nothing phone 2 में आगब को मिल जाएगा और यही photo widget अब कोई भी phone में install कर सकते हो बहुत easily और मैं actually मेरा one plus north c4 में recently install किया हूँ यह photo widget जो कि मुझे बहुत ही बढ़िया लगता है nothing OS का तो इस वीडियो में देखेंगे कैसे हम लोग ए photo widget को कोई भी phone में install कर सकते हो क्या-का features हम लोग को मिल जाएगा इसके बारे में तो अगर आपको take created tips and tricks जाए तो जरूर मेरे चैनल को subscribe कर लिजेगा और bell icon को press कर दीजेगा क्योंकि मैं ऐसा वीडियो चैनल पर तो इधर पर आप देख सकते हो मैं one plus north c4 यूज कर रहा हूँ और इस phone में भी photo widget को add किया हूँ ए photo widget में install किया हूँ actually application से और definitely photo widget को में resize भी कर सकता हूँ इसे nothing phones में हम लोग किये थे जितना चाहिए आप photo आप इधर पर add कर सकते हो और उसको shuffle भी कर सकते हो इसके बाद एक tap action भी configure कर सकते हो अगर tap action पर करते हो तो next photo में जाएगा या फिफी full screen में में next photo में अगर click करता हूँ और इधर पर और भी photos add करता हूँ और कुछ इधर पर option भी रहता है जैसे यह वाला option है shuffle को में turn on करना चाहता हूँ या नहीं और में अगर इसको एक बार tap action configure करके फिर add to home screen में click करता हूँ तो इधर पर आपको कुछ options मिलेगा जैसे में tap करते ही photos change हो जाएगा बहुती बरिया widget मुझे लगा जैसे nothing phones में आपको मिलता है तो इसको आपको install करने के लिए या फिर configure करने के लिए एक app install करना पड़ेगा तो material photo widget बोलके आपको search करना है play store में और यह वाला जो widget का app है इसको install करना है एक बार install करने के बाद कोई भी आप home screen में कही पर भी click करके जैसे widget आप configure कर सकते हो जैसे आपको एक option मिलेगा material photo widget इसको drag and drop करना है और drag and drop करके इधर पर photos आप add कर सकते हो कोई भी photo जो आपका मान चाहे और साड़े options आपको मिल जाएगा जो की बहुत बढ़ी options है तो एक बार configure करने के बाद add to home screen में click करने के बाद आ देख सकतो है कितना छोटा है लेगिन इसको आप increase भी कर सकते हो size में और जितना मन चाहे आप इसको configure कर सकते हो तो एही बोलके मैं वीडियो को end करने चाहता हूँ अगर आपको ए वीडियो अच्छा लगाए तो जरू मेरे चानल को subscribe कर लीजेगा और bell icon को press कर दीजेगा क्य